Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं लेके आई हूँ व्रत वाली रेसिपी जो कि महाशिवरात्रि में खा सकते हो या कोई भी व्रत करते हो तो आप इसको खा सकते हो। जो नमक नहीं खाते हैं वो ये रेसिपी खा सकते हैं, जो नमक खाते हैं वो भी खा सकते हैं। तो चलिए एक पैन रख दिया है, उसमें आधा कप लिया है sabudana. तो ये मीडियम साइज़ का sabudana है, तीन तरह का sabudana होता है, जो छोटा होता है, एक मीडियम होता है और एक बड़ा होता है। तो या तो छोटा ले सकते हैं या तो मीडियम ले सकते हैं। मैं मीडियम से बनाती हूँ क्योंकि सबके पास मीडियम ईजिली अवेलेबल होता है। उसको थोड़ा सा एक दो से तीन मिनट के लिए इसको भून लीजिए, ज़्यादा नहीं, लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको भून लेना। देखिए भून लिया है और दो मिनट और ठंडा कर लीजिए, उसके बाद इसको ग्राइंडर जार में डाल देंगे। तो ठंडा करना ज़रूरी है दो मिनट, और उसके बाद हल्का सा गर्म रहे तब भी आप इसको ग्राइंड कर सकते हैं। तो देखिए मैंने ग्राइंडर जार में डाल दिया है, अब इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे ग्राइंड कर लिया है। अब इस तरह से थोड़ा सा इसको मार लीजिए और उसके बाद कुछ देर के लिए रुक जाइए, लेकिन मैं रुकी नहीं हूँ। तो देखिए यहाँ पे देखिए है ना, स्टीम जैसा निकल रहा है, तो इसका जो है पाउडर वो थोड़ा सा बाहर आ जाता है, तो इसलिए थोड़ा सा वेट कर लीजिए। मैं हड़बड़ी में ही थी, बना रही थी तब। तो देखिए बहुत ही महीन पाउडर ये बन चुका है। अगर आपको लग रहा है मोटा है तो आप इसको थोड़ा सा चाल सकते हैं, मतलब छन्नी से छान सकते हैं। तो इसको मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसको करना क्या है, इसमें डाल देंगे, मतलब देख सकते हैं बिल्कुल महीन पाउडर ये बन चुका है। जैसे बहुत सारे ग्राइंडर जार में क्या होता है ना, अच्छे से ग्राइंड नहीं होता है, तो अगर मोटा लग रहा है तो आप थोड़े से इसको चाल करके फिर से ग्राइंड कर लीजिए, उसके बाद ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो उबला हुआ मीडियम साइज का आलू लिया है और उसको ठंडा आलू लिया है, बिल्कुल गर्म नहीं लिया है, उबाल करके ठंडा करके छील करके लिया है। और उसके बाद इस तरह से ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे या तो मैश कर लीजिए। मैश करने से क्या होगा ना, छोटे-छोटे टुकड़े रह जाएंगे, तो उससे अच्छा है कि आप उसको कद्दूकस कर लीजिए। और यहाँ पे देखिए गाजर ले लिया है थोड़ा सा, एक दो चम्मच, ये हेल्दी रखने के लिए। अगर जैसे गाजर के समय नहीं बना रही, जिस समय उस समय गाजर नहीं मिल रहा तो आप ज़रूरी नहीं कि गाजर डालना ही है, थोड़ा सा हेल्दी हो जाता है और अच्छा देखने में भी लगता है। थोड़ा थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर का पानी डाल करके इसको गूँथ लेना है। तो गूँथना कैसा है, बिल्कुल गीला नहीं गूँथना है और टाइट भी नहीं गूँथना है। टाइट गूँथोगे तो ये आप इसको बेल नहीं पाओगे, तो इसलिए ना टाइट गूँथना है और ना लूज गूँथना है, मतलब गीला गूँथना है। तो देखिए इस तरह से पानी थोड़ा थोड़ा दे करके अच्छे से गूँथ लीजिए। आपको लग रहा है टाइट है तो थोड़ा सा और पानी दे दीजिए, छींटे मारिए और फिर से उसको गूँथ लीजिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने गूँथ लिया और गाजर डालने से कितना सुंदर लग रहा है, लग रहा है ना, बहुत ही ये खूबसूरत लग रहा है। आप इसमें कोई और भी सब्जी डाल सकते हैं, धनिया का पत्ता भी डाल सकते हैं, जो नमक खाते हैं नमक डाल सकते हैं, मिर्ची डाल सकते हैं। लेकिन बहुत सारे, जैसे मैं नहीं खाती हूँ महाशिवरात्रि में या कोई बहुत सारे व्रत में, तो उसमें आप इस नहीं डाल सकते। अगर खाते हो तो सेंधा नमक इसमें डाल सकते हो। तो देखिए इस तरह से लोई बना लिया है। अब इसको क्या करेंगे, बेलेंगे। तो हाथ में तो थोड़ा सा घी या तेल कुछ भी लगा लीजिए और थोड़ा सा जहाँ पे बेल रहे हो उस पर डाल दीजिए और थोड़ा सा बेलन में, और उसके बाद इसको बेल लीजिए। या तो आप जैसे सिंघाड़ा का आटा या कुट्टू का आटा है तो उसको डाल करके इसको बेल लीजिए। अगर जैसे तेल घी नहीं डालना है तो आप आटे से बेल सकते हो, जो कि व्रत में खाते हो, कुट्टू का आटा, सिंघाड़ा का आटा अगर आपके पास है तो उसके लगा करके भी उसको और इसको बेल सकते हो। तो देखिए इस तरह से मैंने बेल लिया है। तो बेला तो चारों तरफ फटा फटा लग रहा है ना, तो इस तरह से कोई ढक्कन से, डब्बे का ढक्कन से या प्लेट से इस तरह से कट कर लीजिए। तो इससे क्या होगा ना कि थोड़ा सा राउंड होगा। लेकिन मेरा जो बेली थी ना मैं, जो थोड़ा छोटा हुआ इसलिए थोड़ा चारों तरफ ही कटा नहीं, मैं दोबारा भी दिखा दूंगी। तो देखिए ये थोड़ा तो अच्छा लग रहा है ना, उससे तो कई गुना अच्छा लग रहा है। अब इसको क्या करेंगे, देख सकते हैं पतला भी इसको मैंने गूथा है, बेला है सॉरी। और यहाँ पे एक पैन रख दिया था, उसको अच्छे से गर्म कर ले, उसके बाद इसको डाला है। अब इसको हड़बड़ी में मत पकाइएगा, इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छे से पकाइएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारा पानी होता है। अगर हड़बड़ी में पकाएंगे ना तो ऊपर से तो क्रिस्पी हो जाएगा, लेकिन अंदर से ये पकेगा नहीं और बिल्कुल कच्चा रह जाएगा। तो इसलिए लो मीडियम फ्लेम पे कभी-कभी इसको मीडियम भी कर दीजिएगा और इसको अच्छे से आराम से पकने दीजिए। और उसको इस तरह से दबा दबा के इसको थोड़ा सा दबाएंगे ना तो ये फूल जाएगा। आप सोच रहे हैं इस तरह का स्पैचुला नहीं है तो क्या करूं, तो आप कपड़े से भी हल्के हाथों से या टिश्यू पेपर से आप इसको दबा दबा के इसको फुलाएंगे तो फूल जाएगा बहुत अच्छे से। मेरे चैनल पे और भी वीडियो डाला हुआ है sabudana ka roti कैसे बनाया जाता है, वो भी आप देखिए, वो भी बहुत अच्छा है, जो कि उसमें मसाला और नमक डाला हुआ है तो वो भी बहुत अच्छा बना है, उसको भी देख सकते हैं। और ये देखिए फूल चुका है, दबा दबा के मैंने अच्छे से फुला लिया है। और मेरा चैनल पे और भी vrat ka recipe है, जो कि सब्जी भी है और बहुत सारे recipe है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। तो देखिए एक रोटी बन चुका है, आप इसको घी या तेल से इसको सेक भी सकते हैं, पराठा भी बना सकते हैं। तो एक रोटी और मैं बेल करके दिखा देती हूँ और इसको कट करके दिखाती हूँ। तो आप देखिए इस तरह से, जैसे उसमें मैंने थोड़ा सा कम तेल लगाया है तो देख बेलने में थोड़ा दिक्कत हुआ, लेकिन फिर मैं उसको बेल ली हूँ। और देखिए इसको बड़ा मैंने बेला है और देखिए इसको कट कर लिया है और इसको चारों तरफ से सारे आटे को निकाल लीजिए और उसका मिक्स करके लोई बना लीजिए, फिर से रोटी बेल लीजिए। तो देखिए इस तरह से देखिए कितना सुंदर ये बन चुका है ना। तो इस तरह से थोड़ा बड़ा आप इसको बेल लीजिए और इसको कट कर लीजिए और तवा गरम कीजिए और इसके बाद इसको इसके ऊपर पका लीजिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने डाल दिया है और इसको अच्छे से आराम से पकने दीजिए लो मीडियम फ्लेम पे। उसके बाद पलटिए, पर पहले पलटेंगे ना तो वो क्या होगा, चिपक जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा और अच्छे से ये बनेगा नहीं। और इसको दबा दबा के इसको अच्छे से फुला लीजिए। तो देखिए ये भी बहुत अच्छा बना है और ये बहुत ही अच्छे अच्छे से फूल चुका है। और इस तरह का रोटी जैसे आप चाहते हो कि बिना घी तेल का खाना है तो इस तरह का खाइए। अगर नमक और आप जैसे सेंधा नमक खाते हो तो नमक मिर्ची इसमें डाल सकते हो, काली नमक काली मिर्ची भी डाल सकते हो। जो चीज़ नहीं खाते हो वो चीज़ छोड़ दीजिए, जो खाते हो वो डाल दीजिए। और देखिए इसको दबा दबा के मैंने फुला लिया है और इसका पूड़ी भी बना सकते हैं। तो कैसे बनाएंगे उसको मैं दिखाऊंगी। तो देखिए ये भी दूसरा रोटी भी बन चुका है, इसके ऊपर घी या तेल से भी इसको सेक सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये मैं क्या क्यों एक पूड़ी तो कट करके दिखा दी हूँ। तो देखिए इस तरह से बड़ा आप बेल लीजिए और उसके बाद छोटे से छोटे कटोरी से कट करके इसको इसको पूड़ी का शेप दे, दे दीजिए और उसके बाद जो बाकी बचा आटा है उसको फिर से लोई बना करके फिर से बेल लीजिए। तो देखिए दो पूड़ी बन चुका है ना। अब इसको सारे को बेल लेती हूँ और इसको देखिए यहाँ पे घी गरम कर लीजिए या तेल गरम कर लीजिए, उसके बाद अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद डाल दीजिए और उसके बाद पूरी को तल लीजिए। तो देखिए पूड़ी भी हो गया सेम आटा से और रोटी भी हो गया। और जैसे बिना उसमें जो घी तेल कुछ भी नहीं डाला, आप ऐसे ही भी खा सकते हो। तो व्रत वाली जो नमक नहीं खाते हैं वो इस तरह से खाएंगे, और जिसे नमक डाल के खाते हो तो नमक इसमें डाल सकते हो, सेंधा नमक। और मेरे चैनल पे एक और है sabudana का रोटी कैसे बनाया जाता है उसको भी देख सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा है, आप उसको भी ज़रूर देखिएगा। उसमें और भी है सब्जी कैसे बनाया जाता है उसको भी दिखाया है, तो ज़रूर देखिए। और देखिए पूड़ी भी तल चुका है, दो पूड़ी बन चुका है और देखिए रोटी बन चुका है, पूड़ी भी बन चुका है। अब है कि ये रोटी खाएंगे कैसे, तो देखिए ये है ना सॉफ्ट, बहुत ही सॉफ्ट है, इसमें ना कोई भी एक बूंद तेल लगाना है कुछ भी, क्योंकि केवल बेलने के समय लगाया तो तो कोई दिक्कत नहीं है। और बहुत ही सॉफ्ट बना है और बहुत ही ये हेल्दी है। तो अब इसको खाएंगे कैसे, क्योंकि नमक तो खाना नहीं है, तो इस ये भी बहुत इजी है, तो मैं बताती हूँ। बहुत ही मतलब आपका पच भी जाएगा और आप अच्छे से खाओगे भी। तो देखिए यहाँ दही ले लिया है और जैसे दही खाते हो और उसके ऊपर गुड़ या चीनी मिश्री कुछ भी आप ले रहे हो तो आप उसमें डाल दीजिए और उसके साथ खाइए, बिल्कुल आपको लगेगा ही नहीं कि आप फास्ट में हो। और बहुत ही हेल्दी ये व्रत वाली ये खाना मतलब थाली बन चुका है, पूड़ी भी है, आप पूड़ी भी दही के साथ खा सकते हो। तो आपको कैसा लगा ये sabudana की रोटी और पूड़ी, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और दही ये गुड़ के साथ आपको कैसा लगा और आप बनाते हो कैसा sabudana का रोटी या sabudana का और कौन सा recipe बनाते हो जो कमेंट करके बताइएगा। और व्रत में आप क्या खाते हो वो भी बताइएगा। तो देखिए मैं इसको तोड़ के दिखाती हूँ। पूड़ी थोड़ा सा क्रिस्पी होता है और रोटी बिल्कुल सॉफ्ट होता है, बस वो सेम आटा से मैंने बनाया है। अब इसको खाइए, बहुत ही मज़ा आता है दही और गुड़ के साथ, मिश्री के साथ। आप इस तरह से खाइए, आपको लगेगा ही नहीं कि फास्ट में आप फास्ट कर रहे हो, बिल्कुल आपको तरोताज़ा रहोगे। तो देखिए आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट।